नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका मेडिशन रिव्यू एंड टिप्स इटू चानल पर आधम HP कीट के बारे में पूरे जान कर लेने वाले है HP कीट का मुक्यतु प्योग पेप्टिक अलसर के समझ्या दोर करने के लिए क्या जाता है आईए इस कीट के बारे में अधिक उस्तार से जानते है यह कीट कैशे काम करती है, कहा इस्तेमाल होती है इस कीट के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड एप्ट्स है इस कीट से जुड़े सभी सावलों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को आकिर तक दरूर देखे सन फार्मासोटिकल्स लिमिटेड कंपनी की यह कीट आपको 123 रुपए में किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसा निशिमन जाएगी बात करते है इस कीट में मुझूद कंटिन के बारे में एचपी कीट में आमक्सिलिन ट्राइडडिट आईपी 750 अमजी टिनीडाजल आईपी 500 अमजी और ओमेप्राजल आईपी 20 अमजी यह कंटेंशन माश्ट है इसमें मुझूद आमक्सिलिन यह एक अन्टिबाटिक है जो बैक्ट्रिया की सुरक्षात्मक आवरण की निर्मान को रोक काम करता है जो मानों शिरिर में बैक्ट्रिया की आस्तित्व के लिए आवश्यक है और टिनीडाजल यह भी एक अन्टिबाटिक है जो बैक्ट्रिया और आन्यसुसमजीओ को मारता है जो उनके डियने को नुक्सान पहुचा कर अंक्रमन का कारण बनते है और साथ ही ओमेप्रैजल यह एक प्रोटन पंप और ओधक है जो पेट में आशिड की मात्रा को कम करता है और आशिड से संबन दित अपचन और आलसल से जुटकारा दिलाता है बात करते हैं इस कीट के उजश की डॉक्टरी शेकिन की समझ्चा में इस्तमाल करते हैं इसका उप्योग पेट में ग्यास होने की समझ्चा दूर करने के लिए किया जाता है और साथ ही पेट और सीने में जलन होने की समझ्चा गास्ट्रिक आलसर और साथ ही हिलिको बैक्टर पाइलोरी इंपेक्शन संख्रमन तो हमें उस जिवानु संक्रमन के कारण ओने वाले एप्टिक अलसर रोग का प्रभाई डंग से इलाज करता है यह संख्रमन को ठीक करने के लिए बैक्तरिया से लडता है, यह संक्रमें से ओने वाली आशिडीटी और परेशानी से आराम दिलाता है बात करते हैं इस कीट से ओने वाली साइड़ीपेक की यदि आपको इस कीट में मौझूद कंटेंच से आलर्जी है तो आपको साइड़ीपेक हो सकते हैं यदि बताये गए साइड़ीपेक्स मोसस हो तो तुरों डक्टर से संपर करें इस कीट से आपको दर्स्त, मिचलियाना, गुल्टी, पेट दर्द, पेट फुलना, चक्कराना, ठकान, शिर्दर्द, तोचाप पर राशाना और मुह में सुकापन यह साइड़ीपेक्स हो सकते हैं बात करते हैं यह कीट इस्तमाल करने से पहले एमिक्या कैसा अवधानिया लेनी चाहिए यदि आपको इस कीट में मोजुद कंटेंश आलर्जी है या फिर कोई साइड़ीपेक्स मोसस होते है तो इस कीट का इस्तमाल ना करें यदि आपको और मेडिशिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को दरूर भी इंफ़म करें ताकि आपको और डॉस आपि ड्रग इंट्रेक्शन ना हो यदि इस कीट के इस्तमाल गर बहती माईला या फिर स्तनपान करने मेली माईला को करना हो तो गाना कलाजिस की सला दरूर ले उसके बाद इस कीट के इस्तमाल करें यदि आपको लिवर या फिर किडने से जुड़ी कोई भी समश्या हो तो इस कीट के इस्तमाल डॉक्टर के पिर फार्मासेशे पूत लें यादर के दोस्तों हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है इसलिए रोगी किस्तिती रोगी के आयू और अन्यकारणों के आदार पर इस कीट के डोस अलग हो सकता है इसलिए इस कीट के इस्तमां डॉक्टर के सलागे अनुसर करें इस कीट में दो डोस होते है एक सुबह का और एक शाम का जिसमें दो आमक्सिलीन दो टिनिडाजोल और दो ओमेप्राजोल की टाब्लेट्स होती है इसमें आमक्सिलीन और टिनिडाजोल खाना खाने के बाद सुबह और शाम को खानी होती है और ओमेप्राजोल खाना खाने से पहले सुबह